आज हम बनाने जा रहे हैं Ramzan स्पेशल चिकन गीला कबाब की रेसिपी को, जो कि बहुत ही आसान रेसिपी है और मिनटों में बिना ताम झाम के बनकर तैयार हो जाती है और खाने में उतनी ही टेस्टी और मज़ेदार सी लगती है। अगर रेसिपी पसंद आए तो रेसिपी को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं अपनी रेसिपी को। कबाब बनाने के लिए यहाँ पर जो है हमने 250 ग्राम बोनलेस चिकन लिया है, जिसे जो है ग्राइंड कर कर हमने चिकन का कीमा तैयार कर लिया है। उसके बाद यहाँ पर हमने एक मीडियम साइज़ की प्याज ली है, जिसे हमने मिक्सर में जो है हल्का सा ग्राइंड कर लिया है। इसे हल्का सा मोटा ही रखा है, बिल्कुल फाइन नहीं पीसा है। इससे जो है इस तरह से पीसने से कबाब में बहुत ही अच्छा सा जो है टेस्ट आता है। उसी के साथ ही में हम इसमें वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर लेते हैं। उसी के साथ में जो है हम इसमें one teaspoon red chilli powder add कर लेते हैं और उसी के साथ में वन टीस्पून हम इसमें होममेड गरम मसाला ऐड करेंगे। उसके बाद यहाँ पर जो है हमने हाफ़ कप बारीक कटा हुआ हरा धनिया ले लिया है, ये हम इसमें डालेंगे। इसमें हमने हरे धनिया की थोड़ी क्वांटिटी ज़्यादा रखी है, जिससे कबाब में बहुत ही अच्छा सा एक टेस्ट आएगा। उसी के साथ में वन टीस्पून हम इसमें धनिया पाउडर ऐड कर लेते हैं और यहाँ पर जो हमने दो बारीक हरी मिर्च ली है कटी हुई, आप अपने तीखे के हिसाब से जो है कम ज़्यादा कर सकते हैं, क्योंकि हमने इसमें रेड चिली पाउडर भी ऐड किया है। साथ ही में टेस्ट के हिसाब से हम इसमें नमक ऐड कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर जो है हमने दो टेबल स्पून टोमेटो केचप लिया है, ये जो है हम इसमें ऐड कर लेंगे। इससे जो है कबाब में बहुत ही अच्छा सा जो है एक स्पाइसी खट्टा सा टेस्ट आएगा। और उसी उसी के साथ जो है हम इसमें दो टीस्पून कॉर्नफ्लावर ऐड कर लेंगे। ये जो है मिक्सचर को बाइंडिंग के लिए काफ़ी हेल्प करेगा, जिससे काफ़ी अच्छे हमारे कबाब जो है बनकर तैयार होंगे। सारे इंग्रेडिएंट्स हमारे जा चुके हैं। अब इन तमाम चीज़ों को जो है हम अच्छी तरह से जो है मिक्स कर लेते हैं।
यहाँ पर जो है हमने तमाम चीज़ों को काफ़ी अच्छी तरह से जो है मिक्स कर लिया है। यहाँ पर कबाब का मिक्सचर हमारा बनकर बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब इसे कवर कर कर जो है तकरीबन 15 से 20 मिनट के लिए हम इसे रेस्ट के लिए साइड में रख लेते हैं।
यहाँ पर हमारे 15 से 20 मिनट हो चुके हैं। मिक्सचर हमारा बिल्कुल रेस्ट होकर बिल तैयार हो चुका है कबाब बनाने के लिए। चलिए फटाफट से अब जो है हम इसके कबाब तैयार कर लेते हैं। कबाब को फ्राई करने के लिए यहाँ पर जो है हमने ग्रिल पैन का इस्तेमाल किया है। सबसे पहले एक से दो टेबलस्पून हम जो है इसमें तेल ऐड कर लेते हैं। पैन और तेल को काफ़ी अच्छी तरह से जो है गर्म होने देते हैं। अब उसके बाद कबाब बनाने के लिए यहाँ पर जो है सबसे पहले हम हाथों को इस तरह से गीला कर लेते हैं और कबाब का मिक्सचर जो है थोड़े से पोर्शन में हम ले लेंगे इस तरह से। और इस तरह से जो है हाथों पे प्रेस करते हुए इसकी टिकिया बना लेंगे। आप अपने हिसाब से जो है इस कबाब का शेप दे सकते हैं। आप इसे लंबाई में सॉसेजेस का भी जो है शेप दे सकते हैं, मगर हमने इसे जो है टिकिया के शेप में तैयार किया है। पैन और तेल हमारा काफ़ी अच्छी तरह से जो है गर्म हो चुका है। अब इस तरह से एक एक टिकिया बनाकर जो है हम गर्म पैन पे प्लेस कर लेंगे फ्राई होने के लिए।
कबाब को जो है हमने ग्रिल पैन पर प्लेस कर लिया है। अब इसे जो है तकरीबन छः से सात मिनट के लिए एक साइड से अच्छी तरह से फ्राई होने के लिए हम छोड़ देते हैं। यहाँ पर हमारे छः से सात मिनट हो चुके हैं कबाब को एक साइड से फ्राई करते हुए। अब जो है हम इसकी साइड को टर्न कर लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना बेहतरीन हमारा जो है कबाब फ्राई हुए हैं। आप जो इसके ग्रिल मार्क्स देख देख सकते हैं, बहुत ही बढ़िया सा जो है इसमें कलर और टेक्सचर आ चुका है। अब इसी तरह से जो है हमें दोबारा से दूसरी साइड से पाँच से सात मिनट के लिए कबाब को अच्छी तरह से जो है फ्राई कर लेना है। यहाँ पर हमारे तकरीबन पाँच से सात मिनट हो चुके हैं। दोनों साइड से आप देख सकते हैं कबाब हमारे काफ़ी अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं। कितना बेहतरीन सा जो है इसमें कलर भी आ चुका है। यहाँ पर हमारे कबाब फ्राई होकर बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। अब एक एक कर जो है हम इसे टिश्यू पेपर पर साइड में निकाल लेते हैं और इसी तरह से जो है बाकी बचे हुए कबाबों को भी जो है हम फ्राई कर लेंगे। यहाँ पर हमारे सारे कबाब फ्राई कर कर बिल्कुल तैयार हो चुके हैं गर्मा गर्म सर्व करने के लिए। कबाब का टेस्ट और जायका और बढ़ाने के लिए इस पर हम ऊपर से हल्का सा चाट मसाला छिड़क देते हैं इस तरह से। यहाँ पर हमारे बहुत ही बेहतरीन चटपटे मज़ेदार से चिकन गीला कबाब मिनटों में बनकर बिल्कुल तैयार हो चुके हैं गर्मा गर्म सर्व करने के लिए, जिसे हमने सर्व किया है गर्मा गर्म टोमेटो केचप के साथ। आप चाहो तो इसे गर्मा गर्म जो है धनिया पुदीने की चटनी के साथ और नरम पाव के साथ जो है सर्व करें। सभी को खाने में उम्मीद है बहुत ही मज़ा आएगा और बहुत ही मज़ेदार से जो है ये कबाब बनकर बिल्कुल तैयार हो जाते हैं। उम्मीद है आपको मेरी रेसिपी और मेरा बनाने का तरीका ज़रूर पसंद आया होगा और इस Ramzan आप मेरी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। उम्मीद है आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो रेसिपी को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। मिलते हैं अपनी एक और नई रेसिपी के साथ। अपना खूब सारा ख्याल रखें।